जय हिंद दोस्तों, क्या हाल है? मेरा नाम है राकेश और ये एक स्पेशल monitor है। तो अभी मैं बताता हूँ क्या इसमें अलग है। सबसे पहले इसको ओपन किया जाए। ओके, तो ये मेन monitor है, इसको मैं साइड में करता हूँ और अंदर हमें मिलता है ये पूरा यूज़र मैनुअल के साथ हमारे पास दो बैटरी है, एक रिमोट। और ये रिमोट पता है किसके जैसा है? आपको पता होगा मैंने ये वाली टीवी बाय की थी द फ्रेम करके, उसके साथ ये व्हाइट वाला रिमोट मिला था और ये ब्लैक वाला, एकदम सेम डिजाइन सेम साइज। बाकी मैं बताता हूँ monitor के रिमोट पे क्यों ये सब नेटफ्लिक्स प्राइम वगैरह दिया हुआ है। सो बैटरी वाला काम तो हो गया। साथ में एक है हमारे पास पावर केबल और ये है एच डी एम आई केबल, और लास्ट में साथ में ये monitor का स्टैंड है। ये इसका बेस भी दिया हुआ है और ये काफ़ी ना भारी सा है, पूरा मेटल है, जो कुछ यहाँ सिंपली कनेक्ट हो गया और सिंपल यहाँ से नीचे से इसको टाइट कर सकते हैं हम। फाइनली ये है monitor जिसके पीछे ये लगने वाला है, जो यहाँ पर दो लोग बने हुए हैं, ये हो गया फिट। ये साथ में आए थे जो यहाँ पर लगने वाले हैं। और साथ में ये वाला सिस्टम तो आप समझ गए होंगे, जैसे आपका जो भी वायर है ना क्लैम्प करके यहाँ लॉक हो जाता है ये। अब ये फ्लेक्सिबल है तो इसके अंदर एक दो तीन वायर मतलब लगा सकते हैं इजीली, वो फायदा हो जाता है। और यहाँ पर ये वॉल माउंट करने का भी सिस्टम दे रखा है, लेकिन वॉल माउंट करने के लिए ऐसा साथ में कुछ भी नहीं दे रखा है, सिर्फ ये वाला स्टैंड मिलता है। और बाकी मैं इसके एक्सपीरियंस करके फिर मिलता हूँ आपसे। इसके डिस्प्ले का साइज है 32 इंच, जो एक यूएचडी पैनल है, 60 हर्ट्ज। अब इस monitor के साथ एक रिमोट मिलता है। इस monitor में मेरा ये डिस्प्ले शो हो रहा है बिना किसी वायर के। तो Samsung इसे कहता है Smart Monitor. जैसे स्मार्टफोन आप देखते हो ना, स्मार्टफोन में कैमरा है, उसके बाद एंटरटेनमेंट भी करते हो आप, बहुत सारे काम करते हो ना, इसलिए उसे स्मार्टफोन बोला जाता है, स्मार्ट वर्ड लग जाता है आगे। लेकिन जब monitor की बात आती है तो आप अपने पीसी को, लैपटॉप को एक monitor से कनेक्ट करते हैं तो वो डिस्प्ले मतलब शो करता है जो भी हो रहा है। लेकिन इसके अंदर काफ़ी सारे यूनिक फीचर हैं जिसकी वजह से इसका नाम दिया गया है smart monitor. सो बेसिकली ये ना ऐसा मतलब वर्क फ्रॉम होम वगैरह को ज़्यादा टारगेट करता है और इसके अंदर कुछ ऐसी चीज़ें जो सारा बताऊंगा, डिस्प्ले वगैरह कैसा है, सारी चीज़ें मतलब शेयर करूंगा ताकि आपको बेहतर आइडिया लगे किसके लिए है किसके लिए नहीं है। और आप भी कोशिश करना बताने की कमेंट सेक्शन में जो डिफरेंट टाइप के प्रोडक्ट कवर करने की कोशिश कर रहा हूँ आपको कैसा लगता है या जो भी है आप बताना जरूर, वो भी बहुत जरूरी है। तो मेरे पास जो monitor, इसका नाम है Samsung smart monitor M seven model है ये। आपने बहुत सारे Samsung फ़ोन में Samsung डेस्क का फीचर देखा होगा, तो ये है Samsung डेस्क। और उसको जैसे मैं ऑन करता हूँ ये आपके सामने सिंपल शो करेगा इस monitor का नाम और ये कनेक्ट हो जाता है बिना मतलब इसके अंदर कोई सॉफ्टवेयर नहीं चाहिए, इनबिल्ट दे रखा है Samsung डेस्क का फीचर। तो मैं अपने पूरे फ़ोन को एज अ मिनी पीसी की तरह यहाँ पर यूज़ कर सकता हूँ, कुछ इस तरीके से जैसे Samsung डेस्क काम करता है पूरा, मतलब इसके अंदर एक सपोर्ट मिल जाता है। एक और फीचर है, जैसे हमारे पास ये फोटो है ना फ़ोन के अंदर, और मैं सिंपली क्या करूँगा, स्मार्ट व्यू का यूज़ करके बेसिकली यहाँ टैप करना है और टैप करते एक साउंड आती है और ये यहाँ से आपको स्टार्ट नाउ कर देना। फाइनली ये यहाँ पर स्विच कर जाएगा कुछ इस तरह से। ये पहले से इम्प्रूव हो गया, जैसे जो लेटेंसी मिलती है ना वो एकदम बहुत ज़्यादा देखने को नहीं मिल रही है, आपके सामने है, मतलब आप लाइव देख सकते हो कि कितना किस हद तक काम करता है। ये 4K डिस्प्ले है ना, लेकिन जो उसके अंदर 720p या फिर फुल HD पे मिरर होता है। अब इन केस आपके पास जरूरी थोड़ी है कि ये मॉनिटर Samsung का हो तो फ़ोन भी Samsung का हो, मे भी अलग हो सकता है। तो यहाँ पर मैं स्क्रीन मिररिंग का ऑप्शन का यूज़ इससे भी कर सकता हूँ, ऐसा नहीं। तो यहाँ पर भी आपका सामने ये हो गया मिरर, कुछ इस तरीके से। बाकी जो एंड्रॉयड फ़ोन है उसमें अगर स्क्रीन मिरर का फीचर होता है ना, वो उससे आप मिरर कर सकते हैं। अब क्योंकि ये मॉनिटर है तो मॉनिटर को अगर मुझे अपने सिस्टम से कनेक्ट करना हो तो इसको मैंने डिस्कनेक्ट कर दिया। आपको पता है ना विंडोज़ 10 में एक फीचर मिलता है तो कनेक्ट का, इस पर जब मैं टैप करता हूँ सो यहाँ पर ये आ गया Samsung का M7 monitor, इस पर मैंने टैप किया एंड और जो भी आपको काम करना है वो यहाँ कर सकते हैं। तो आपका जो मेन पीसी है और जो आपका ये वाला है, इसके अंदर एक हल्की सी जो लेटेंसी होती है ना वायर के कंपैरिजन में, वो तो भाई मिलता ही है, तो ठीक है, वो आपको पता होना चाहिए, लेकिन काम ये बढ़िया करता है। दोनों की टाइमलाइन एक साथ दिखाता हूँ, ये देखते कब रुकते हैं। कुछ ऐसा फुल एच डी पे स्क्रीन मिरर होता है तो आपको पता ही होगा। अगर मैं H D M I connect करता हूँ तो वो फोर के पे शो करता है, क्योंकि डिस्प्ले हमारी फोर के है। इसमें फ़ायदा ये होता है ना कि अगर आपको बार बार कुछ भी छोटे मोटे काम पड़ते हैं तो आपको बिना वायर लगाने की कोई दिक्कत नहीं है, और इसमें ये फीचर हो जाता है। तो सारा दिखा दिया मैंने आपको स्मार्टफोन का, मैक का, आईओएस का, एंड्रॉयड का। अब एज अ मॉनिटर इस पर आप कुछ भी काम कर रहे हो और उसके बाद आपको लगता है आपको ज़रूरत है थोड़ा एंटरटेनमेंट की, जैसे मैंने कहा ना Smart Monitor है तो टीवी वगैरह आप देखते हो ना, Samsung के टीवी में क्या आता है, टाइजन ओएस आता है ना, उसी को यहाँ भी डाल दिया गया, मतलब एज अ टेलीविज़न भी कह सकते हो, मतलब मॉनिटर एज अ टीवी। तो यहाँ YouTube, Netflix, Prime, even Apple TV का भी ऑप्शन दे रखा है, और ये जी टीवी, ये सब आप अब यहाँ पर क्या कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं, जो टाइजन ओएस में जितनी ऐप्स मिलती हैं, एंड्रॉयड ऐप जितनी नहीं मिलती। उसके बाद रिमोट एक्सेस टाइप फीचर, मतलब अब इमेजिन करो कि आपके पास पीसी नहीं है बट ये मॉनिटर, और आपको क्या करना है, अपनी फाइल्स को जो डॉक्यूमेंट है उसको एडिट करना है, सेव करना है या फिर सेंड करना है। तो यहाँ आपको ऑप्शन मिलता है रिमोट एक्सेस। तो यहाँ रिमोट पीसी में तो आप अपने अदर पीसी के आईपी एड्रेस वगैरह शेयर करके पूरा एक तरह से मतलब रिमोट से एक्सेस लेते हैं ना, वो फीचर है। लेकिन जो मैं बता रहा था आपको स्क्रीन शेयरिंग तो मैंने आपको बता ही दिया, Samsung डेस्क आपने देख लिया। यहाँ है ऑफिस 365, इसको ओपन करता हूँ मैं। तो ये जो मेरे वन ड्राइव में फाइल्स है ना, इनको मैं यहाँ से एडिट भी कर सकता हूँ और अपने ईमेल्स को यहाँ रिप्लाई कर सकता हूँ बिना किसी पीसी कनेक्टिविटी के। अब ये रिमोट है तो इससे थोड़ा आपका स्लो प्रोसेस होगा और टाइम लगेगा, तो आप माउस और कीबोर्ड का यूज़ कर सकते हैं। जैसे मैंने कनेक्ट किया हुआ है, इसका रिसीवर इसके पीछे कनेक्ट है, अभी मैं बताऊंगा इसमें कितने पोर्ट्स वगैरह हैं। तो ये तो वायरलेस कनेक्ट था, ये जो मैकेनिकल कीबोर्ड है ये मेरे पास वायरलेस वाला नहीं है। तो अगर आपके पास कुछ ऐसा कॉम्बिनेशन है ना, जो आते हैं ना कॉम्बिनेशन वायरलेस वाले, एक रिसीवर होता है, तो दोनों ही वायरलेस हो जाएंगे। बट मैं यहाँ इसको वायर के साथ कनेक्ट कर रहा हूँ। इसके पीछे जो पोर्ट दिया है डायरेक्ट ही इसी मॉनिटर में बिना किसी पीसी वगैरह के, जैसे मैंने कहा, मैं इसे एडिट कर सकता हूँ या फिर कुछ चाहूँ तो। अब ये क्योंकि ऑनलाइन काम चल रहा है तो डिपेंड करता है कनेक्टिविटी कितनी स्ट्रॉन्ग है। जैसे ये स्पीड मिल रही है मुझे कुछ इस तरीके से, आप देख सकते हो।
तो ये डिपेंड करता है कनेक्टिविटी पे। बेजल्स वगैरह तो आप देख रहे हैं काफ़ी कम दिया हुआ है, लेकिन यहाँ पर ये आपको स्मॉल सा Samsung लिखा दिखाई दे रहा होगा। इसके नीचे सेंसर है और बटन्स है, एम्बिएंट लाइट सेंसर है और साथ में ये सिर्फ एक बटन है जहां से हम इसको power off, volume up down और सोर्स मॉनिटर वगैरह सेट करते हैं। और अगर किसी को सिलेक्ट करना है ना तो उसको कंटिन्यूस प्रेस करके रखना है तो ये अप डाउन होगा, मतलब जिसे भी सिलेक्ट करना है उस पर काम करेगा एक ही बटन से। तो ये जो मैंने एम्बिएंट लाइट सेंसर दिखाया, ये क्या करता है आपके एनवायरनमेंट के हिसाब से, जैसे रूम में ज़्यादा लाइट है तो डिस्प्ले ब्राइट हो जाती है, रूम में कम लाइट है तो डिस्प्ले डिम हो जाती है। या फिर आपके पास एक्सपर्ट मोड तो है ही है, जहाँ पे जाके आप एक एक चीज़ सेट कर सकते हो, ब्राइटनेस, कॉन्ट्रास्ट, शार्पनेस, सब कुछ। उसी तरीके से यहाँ एडेप्टिव साउंड का ऑप्शन मिलता है। बाय द वे अभी साउंड की बात करता हूँ आपको, तो यहाँ पर दो स्पीकर मिलते हैं नीचे, फाइव वोल्ट के स्पीकर हैं ये दो।
Along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls.
तो एक मॉनिटर के हिसाब से इसको आप समझो, एक मतलब अगर ऐसा नहीं कि भाई हाँ होम थिएटर लगा हुआ जिसमें बेस मिलेगा बहुत ज़्यादा, ऐसा कुछ, और मॉनिटर के हिसाब से काफ़ी लाउड है। वैसे ये सिक्सटी हर्ट्ज डिस्प्ले है, लेकिन गेमिंग करने के लिए आपको गेम मोड और साथ में पीछे प्लास्टिक है और बैक साइड ये नीचे जाके हल्का सा कर्व होता है, जो फिर भी बहुत ही ज़्यादा मतलब आप स्लिम कह सकते हो इस पूरे मॉनिटर को, जैसे मैं दिखा रहा हूँ आपको। और यहाँ पर इसके सारे पोर्ट्स दिए हुए बैक साइड, तीन U S B two point O port है, दो H D M I two point O है जिसमें एक ए आर सी बेस्ड है। ये टाइप सी पोर्ट है जो कि 65 वोल्ट आउटपुट देता है चार्जिंग की। इसके अंदर वाईफाई 5 दिया हुआ है और जो कनेक्टिविटी है वो आपको वाईफाई से करना होगा, ईथरनेट वगैरह से नहीं। और इसको आप इतना टिल्ट कर सकते हो यहाँ से और यहाँ तक। और ये एक 32 इंच का वी ए पैनल है जिसकी मैक्सिमम ब्राइटनेस की बात करें वो है 250 निट्स। तो डिस्प्ले साइड एंगल वगैरह से सही दिखाई देती है। ओवरऑल सारे काम इसमें आप कर सकते हो, चाहे वो कुछ भी हो। लेकिन अगर आप कुछ एक ऐसा काम करते हैं जो कि कलर कैलिब्रेशन का नाम आपने सुना होगा, जो सिर्फ कलर एक्यूरेसी पे काम करते हैं, डेफिनेटली उनके लिए फिर ये उसके लिए नहीं है, ये बनाया गया है एक ओवरऑल टाइप, जैसे एंटरटेनमेंट के लिए कैसे आप देख सकते हो, मैंने बताया आप अपना नेटफ्लिक्स, प्राइम जो भी सारे फीचर दिखाए। तो इस तरह से इसमें ना ऐसे काफ़ी सारे ऐसे फीचर्स ऐड करने की कोशिश की गई। और जैसे बात करें इसका जो डिस्प्ले है ना वो एंटी ग्लेयर है और काफ़ी एक मिनिमल से डिज़ाइन के साथ आता है अगर टेबल पे इसको रखा जाए। और मैंने देखा दो तरह के वेरिएंट में आता है, M five, M seven. M five में आपको जो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के आसपास से शुरू होता है, ये अप टू थर्टी फाइव, थर्टी सिक्स के आसपास जाता है, डिपेंड करता है प्राइस वगैरह ऊपर नीचे होता है। मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। ये फोर के है, एम फाइव आपका फुल एच डी के साथ आता है और टाइप सी वाला पोर्ट इसके अंदर मिलता है जो ये एम सेवन है। आई होप मैंने जितनी जानकारी दी उससे आप खुद अंदाज़ा लगा पाएंगे किसके लिए है किसके लिए नहीं है, और फीचर्स वगैरह आपको कैसे लगे वो मुझे कमेंट करके बताना। और वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में।